ओके दोस्तों, खबर है श्रीलंका का मामला पहुंच गया है यूएन राइट्स काउंसिल में। मामला क्या है पूरा बात जानने का प्रयास करेंगे, पेपर टू में काम आएगा मुद्दा दोस्तों आपको ये। Sri Lanka at the UN rights council, मानवाधिकार परिषद जो है यूएन की सर, वहां पहुंच गया है श्रीलंका का मसला। मामला क्या है जानते हैं दोस्तों आपके साथ। अब श्रीलंका को फेस करना पड़ेगा सर एक और बार, एक और बार UNHRC का संकल्प या रेजोल्यूशन। जी हाँ, घटनाक्रम आप जानते हैं 2006 से लेकर 2009 के बीच में श्रीलंका में चला था तमिल इलम वॉर। तमिल इलम, ठीक है, इलम, तमिल इलम वॉर चला था दोस्तों। किसके बीच हुआ था ये? ये हुआ था लिट्टे और श्रीलंका सेना के बीच में। इस वॉर के दौरान आरोप लगे श्रीलंका सेना के ऊपर कि उसने जेनोसाइड किया, नरसंहार किया, निर्दोष तमिलों को मारा, जो लिट्टे कैडर के आतंकी आत्मसमर्पण कर रहे थे उनको गोली से मार दिया, कुल मिला के बच्चों को, महिलाओं को मारा। ये आरोप हैं वॉर क्राइम के। किसके? वॉर क्राइम के, युद्ध अपराध कहते हैं दोस्तों। आरोप हैं श्रीलंका सेना, श्रीलंका की सरकार के ऊपर, ठीक है। आ, इस मामले को लेकर पिछले 12 सालों में काफ़ी राजनीति हो चुकी है। 2019 9 से 21 चल रहा है। 12 सालों में कई बार मामला दुनिया में उठा ये, और एक संस्था यूएन की UNHRC, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद दोस्तों। तो मानवाधिकार परिषद में कई मामला उठा कई बार ये। श्रीलंका को कहा गया भैया आपने मानवाधिकारों का उल्लंघन किया है, वायलेशन किया है ह्यूमन राइट्स का, आप पर केस चलना चाहिए। कई बार UNHRC की मीटिंग मुद्दे को उठाया गया और श्रीलंका सरकार पर एक्शन लेने की बात कही गई। भारत शामिल था जब इस पर एक्शन हुआ दोस्तों, यहाँ पर जब भारत शामिल था इस, इस कमेटी में, और जब कमेटी की मीटिंग हुई दोस्तों, तो बता दूं मैं आपको यहाँ पर 2012 में पहली बार मुद्दा लाया गया था सामने, तब हाथ पे था कि वोटिंग करिए। 2015 में हमने बार बार देखा है इसको कि यहाँ मुद्दा बार बार पहुँचता है, ठीक है सर। इस रिपोर्ट में क्या कहा गया, मानवाधिकार परिषद की रिपोर्ट में कहा गया है कि श्रीलंका लगातार फेल हो रहा है, असफल हो रहा है मानवाधिकार उल्लंघन के मामलों की जांच करने में। जी हाँ, और जो युद्ध अपराध हुए हैं उनकी जांच करने में लगातार फेल रहा है और देश एक खतरनाक रास्ते पे चल रहा है। ये कहना है दोस्तों यहाँ पर इस रिपोर्ट का। एक मिनट दीजिए। ओके दोस्तों, ओके प्लीज़ लिसन केयरफुली।
यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तो श्रीलंका सरकार पे आरोप लगे हैं कई बार सर, और श्रीलंका पे आरोप है कि वो लगातार एक खतरनाक रास्ते पे आगे बढ़ रहा है। मीडिया को, सिविल सोसाइटी को, मानवाधिकार संगठनों को लगातार वो आ, उनका स्पेस कम कर रहा है, लगातार उन पर दबाव बना रहा है। ठीक है सर, बात समझ में आती है। अब सुनिए, ये काम का टर्मोलॉजी है तीस बाय एक, थर्टी बाय वन, ये क्या है सर? ये 2015 में सुनिए दोस्तों, 2015 में तीस बाय एक प्रस्ताव लाया गया था। किसके अंदर? मानवाधिकार परिषद के अंदर ये प्रस्ताव लाया गया था दोस्तों। इसमें कहा गया था, इस प्रस्ताव में कहा गया था कि श्रीलंका सरकार अपने माइनॉरिटीज़ के प्रति, अपने अल्पसंख्यकों के प्रति, अपने तमिलों के प्रति मेल मिलाप की नीति अपनाएगी, मेल मिलाप करेगी उनसे, ह्यूमन राइट्स मामलों की जांच करेगी और जवाबदेही बनेगी कहीं ना कहीं। यानी कुल मिलाकर 2015 में जब श्रीलंका में एक नई सरकार आई थी, उस समय राष्ट्रपति महिपाला सिरिसेना बने थे, उन्होंने वादा किया था यूएन को, UNHRC को, जनाब हम अपने देश में सब कुछ अच्छा करेंगे, हम ये वादा करते हैं, संकल्प करते हैं आपके साथ बैठकर। तो उनके लिए रेजोल्यूशन पास किया UNHRC ने, क्योंकि 2012 से लेकर 15 तक UNHRC लगातार कंडेम कर रहा था श्रीलंका सरकार के एक्शंस को, लेकिन 2015 में श्रीलंका में नई सरकार आई, उन्होंने वादा किया यूएन से कि हम जांच करेंगे, मेल मिलाप की नीति अपनाएंगे, हम जवाबदेहिता तय करेंगे और जो भी लोग इन्वॉल्व हैं इसमें, और मानव अधिकारों का सम्मान करेंगे। यानी वादा किया सरकार ने। अभी क्या हुआ ना, श्रीलंका सरकार ने घोषणा कर दी है इस रेजोल्यूशन से पीछे हटने की, हम नहीं मानते, जाओ जो करना है करो। तो 2021 में श्रीलंका सरकार ने घोषणा कर दी है कि वो 30 बाय एक रेजोल्यूशन से पीछे हट रहा है। तो मामला फिर वहीं आ गया, 15 पर आ गया सर, कि 15 पे आपका केस चल रहा था, फिर केस चालू होगा, फिर जांच होगी, फिर वोटिंग होगी UNHRC में। जी हाँ, बार बार काम होगा सर ये। अब आइए, ठीक है, तो यहाँ पर हम समझ लीजिए क्या हो रहा है। श्रीलंका में क्या हुआ है सर, श्रीलंका में सरकार लगातार फेल हो रही है। पहली बार 2012 में जब यूएन में मामला पहुंचा था, तब दिल्ली सरकार ने, हमारी केंद्र सरकार ने वोट किया था श्रीलंका सरकार के खिलाफ। 2012 में नाराज़ थी सरकार हमारी श्रीलंका से काफ़ी, और इस समय भारत सरकार ने श्रीलंका को आ, के खिलाफ वोट किया था कि जांच होनी चाहिए, इस देश में अधिकारी भेजे जाएं विदेशी और जो दोषी पाए गए लोगों पर एक्शन लें, ये कहा गया था। 2014 में फिर वोटिंग हुई यहाँ पर दोस्तों UNHRC में, उससे भारत एब्सेंट हो गया, एब्सेंट हो गया यहाँ से भारत, कोई बात नहीं। और 2015 में मामला खत्म हो गया, क्योंकि 2015 में भारत सरकार ने ये देखा कि श्रीलंका ज्वाइन कर चुका है तीस एक, तो मामला ही खत्म हो गया सारा का सारा। लेकिन अब फिर मामला सामने आ गया दोस्तों, अब फिर मामला सामने आ गया, खासकर ऐसा मामला सामने आया जब तमिलनाडु में इस साल विधानसभा के चुनाव हैं, आप याद रखिएगा इलेक्शन है। यदि सरकार इस समय तमिलों को मारने वाले राजपक्षे का साथ देती है तो तमिलनाडु में उनकी पॉलिटिक्स खत्म हो जाएगी वहाँ पर, क्योंकि बीजेपी खुद एक बड़ी कंटेंडर है इस बार वहाँ पर इलेक्शन में, लगातार बैक टू मीटिंग कर रही है, तो ऐसे में कभी नहीं चाहेंगे वो इलेक्शन में हारें। तो ऐसे में पक्की बात है कि श्रीलंका के मुद्दे पर हम जो रुख रखने वाले हैं यूएन में, वो श्रीलंका के अगेंस्ट होने वाला है।
और इसी बात का फ़ायदा उठाया इमरान खान ने दोस्तों, वो पहुंच गए बिन बुलाए श्रीलंका। बिन बुलाए पहुंचे, क्या मालूम यार बुलाया था बुलाया था किसी ने, बुलाया था बुलाया था बात है, लेकिन इमरान खान पहुंच गए श्रीलंका। वो जानते हैं श्रीलंका क्योंकि UNHRC की बात करें, जितना भारत का दबदबा यहाँ पर है, भारत एक बड़ा देश है यहाँ पर, ऐसे ही पाकिस्तान भी देश है दोस्तों। तो यहाँ पर अगर पाकिस्तान का सपोर्ट मिलता है श्रीलंका को तो एक अच्छी बात होगी श्रीलंका के लिए। तो इमरान खान की यात्रा हुई इस हफ्ते, दो दिन की यात्रा हुई श्रीलंका उनकी। इस कंटेस्ट में देखा जाए यात्रा को तो जोड़ पाएंगे, लिंक कर पाएंगे मेरे साथ आप लोग कि श्रीलंका एक तरफ जानता है कि भारत सपोर्ट नहीं करेगा, भारत UNHRC वोटिंग में यूएन श्रीलंका का समर्थन नहीं देगा, कारण अपने यहाँ इलेक्शन है उसके यहाँ पर, और यहाँ के इलेक्शन में तमिल मुद्दा बहुत सेंसिटिव होता है, और बीजेपी वैसे तो कर सकती थी, लेकिन बीजेपी खुद एक पार्टी है इस बार, खुद इलेक्शन बड़ा मान के लड़ रही है तमिलनाडु में वो, तो ऐसे में कोई रिस्क नहीं लेगी विधानसभा चुनावों में कि वो अपनी इमर्जिंग पार्टी को, साउथ की वो इमर्जिंग पार्टी को ख़त्म कर ले वहाँ पर। तो ऐसे में पक्की बात है पाकिस्तान फ़ायदा उठाना चाहता है इस बात का, और पाकिस्तान पहुँच गया श्रीलंका। जी हाँ दोस्तों, तो बहुत कुछ बदल रहा है इस इलाके में, बहुत कुछ बदल रहा है, बदल चुका है काफ़ी। आइए बता दूं मैं आपको, पहले बात कर लें UNHRC क्या है सर, ये इसका बैकग्राउंड जान लीजिए फटाफट, इसका कुछ जान लीजिए UNHRC के बारे में। ये क्या है सर, ये क्या है, मानवाधिकार परिषद है, पहली बात तो मानवाधिकार आयोग है सर। ये UNHRC जो है सर, ये बनी थी 2006 में दोस्तों। कब बनी थी? 2006 में, ठीक है, याद रखिएगा 15 साल हो गए हैं बने हुए, पूछ सकता है सवाल, 15 ईयर्स हो गए इसको बने हुए सर। कब बनाया गया था इसको? मार्च 15 2006 में इसको बनाया गया था दोस्तों, ठीक है। और इसके लिए संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने यानी यूएन जनरल असेंबली ने क्या किया था सर, एक प्रस्ताव पास किया था 60 बाई 251, याद रखिएगा ये प्रस्ताव संख्या है जिसके तहत UNHRC को बनाया गया था, किसके द्वारा? UNGA के द्वारा। फिर हिंदी बोल दूं, संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद को बनाया गया था 15 मार्च 19 2006 में दोस्तों। याद रखना है डेट, आपको डेट याद नहीं रखना है, आ, साल याद रखना है, और रजिस्टर नंबर साठ दो सौ इक्यावन याद करना है, ठीक है ना। ये है क्या HRC सर? एक अंतर सरकारी बॉडी है, अंतर सरकारी बॉडी है जो यूएन के अंतर्गत काम करती है, with in the UN system, उसके अंतर्गत काम करती है। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? ह्यूमन राइट्स का प्रोटेक्शन करना दुनिया भर में, मानव अधिकारों का संरक्षण करना दुनिया भर में इसका काम है दोस्तों। यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट डेटा है। काम की बात क्या है सर, लगातार ये रिप्लेस कर रही है क्योंकि UNHRC बनाई गई है दोस्तों। UNHRC जब बनाई गई, इसके पहले जो संस्था चल रही थी United Nation Commission for Human Rights, उच्चायुक्त चल रहा था, उसको रिप्लेस करके बनाई गई, इसको ख़त्म कर दिया गया है। नाम पढ़ना चाहें नीचे लिखा हुआ है UNHRC जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल है, परिषद है, इसने किसको रिप्लेस किया था? इसने यूनाइटेड नेशन कमीशन, एक आयोग को रिप्लेस किया था दोस्तों, मानवाधिकार आयोग को रिप्लेस किया था 2006 में। उम्मीद कर रहा हूँ सारी बातें आपको समझ में आ रही हैं दोस्तों। इसी कंटेस्ट में पाकिस्तान के पीएम की यात्रा भी देख सकते हैं चाहें तो आप। पाकिस्तान के पीएम की यात्रा हुई श्रीलंका में, इसी में कंटेस्ट में जोड़ सकते हैं आराम से चाहें तो आप। यात्रा को देखा जाए, पाकिस्तान के पीएम की यात्रा हुई श्रीलंका में, आ, दो दिन यहाँ रहे वो। हालांकि इसमें कुछ निकला तो नहीं, लेकिन श्रीलंका को इस समय पाकिस्तान की बहुत ज़रूरत है। क्यों?
और एक शब्द निकल रहा है हमारे यहाँ आजकल, सदर्न ट्राइब, सदर्न ट्राइड या त्रिकोण बोल लीजिए, एक ट्रायड बन रहा है। ये किनका बन रहा है सर? ये ये बन रहा है, सीपीएल की बात करूँ, सीपीएल यानी कि चाइना पाकिस्तान लंका। जी हाँ दोस्तों, ये सीपीएल जो बन रहा है चाइना पाकिस्तान लंका या श्रीलंका बोल लीजिए, ये सीपीएल जो बन रहा है, नॉट आईपीएल, सीपीएल, इस सीपीएल ट्रायड जो बन रहा है इन तीनों देशों को खतरनाक है अपने आप में, क्योंकि इंडिया को एक प्रकार से तीन तरफ से घेरने में सक्षम हो जाएंगे ये। तो ऐसे में श्रीलंका को सपोर्ट नहीं करेंगे तो चीन की गोदी में जा रहा है, और पाकिस्तान के पीएम का वहाँ पहुँचना बहुत क्लियर मैसेज है। तो पहली बात तो डर क्यों है हमें? क्योंकि ट्रायड बन रहा है, ठीक है सर। दूसरा डर हमको क्यों है सर यहाँ पर? दूसरा हमको डर क्यों है सर? आ, याद रखिए डर हमको क्या, उनके संबंध क्यों अच्छे हैं उसको समझ लें, थोड़ा एक्सप्लोर कर लें। श्रीलंका में ना, श्रीलंका पे आरोप लग रहे हैं कई सालों से। आरोप क्या लग रहे हैं सर? कि वहाँ पर मुस्लिमों पर अत्याचार होते हैं। मुस्लिम माइनॉरिटी जो है सर, वो जो रहती है देश के मालूम किस इलाके में, ये श्रीलंका मान लीजिए, तो ये जो इलाका है ना देश का, यहाँ रहते हैं मुस्लिम माइनॉरिटी के इलाके हैं ये। यहाँ रहता है क्योंकि ये लक्षद्वीप के, मालदीव के पास है, और मालदीव में आप जानते हैं बड़ी आबादी मुस्लिमों की है। तो ये जो आबादी है सर मुस्लिमों की आबादी, और श्रीलंका सरकार पे आरोप है कि वो लगातार मुस्लिमों को वायलेशन करती है, उनके अधिकार को उल्लंघन करती है, उनकी बात को नज़रअंदाज करती है। तो ऐसे में श्रीलंका सरकार पे काफ़ी गंभीर आरोप रहते हैं ये। ऐसे में पाकिस्तान के पीएम की यात्रा होना श्रीलंका के लिए थोड़ा ईज होगा। इससे फ़ायदा क्या होगा, जो मुस्लिम देश है ना दुनिया के, जो मुस्लिम देश हैं वो भी सपोर्ट करेंगे श्रीलंका का UNHRC में, क्योंकि पाकिस्तान एक बड़ा मुस्लिम कंट्री है और ऐसे में वो घोषणा करता है कि हम समर्थन देते हैं श्रीलंका को, तो इसके साथ साथ पाकिस्तान के साथ साथ कई और मुस्लिम देश समर्थन करेंगे श्रीलंका का UNHRC में। पॉइंट बात दोस्तों समझिएगा सारी बातों को, आप जोड़ पा रहे हैं सारी घटनाक्रम को। तो, तो UNHRC में वोटिंग होने वाली है कुछ दिनों बाद, क्योंकि श्रीलंका तीस बाई एक से हट चुका है। हटने के बाद पुराना मुद्दा दोबारा खुलेगा, जेनोसाइड का या वॉर क्राइम का मामला दोबारा खुलेंगे फिर से, और दोबारा खुलेंगे तो वोटिंग होगी। इंडिया पक्की बात अगेंस्ट जाएगा या एबसेंट रहेगा। ऐसे में CPL की पार्टनरशिप प्लस मुस्लिम देशों की पार्टनरशिप श्रीलंका को अति आवश्यकता है इसकी, पहली बात। दूसरी बात, श्रीलंका को इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता है, तो चाइना एक बड़ा पार्टनर है उसका, यहाँ पर चाइना बड़ा पार्टनर बन रहा है सर, वही है यहाँ पर। इसके अलावा सर, इसके अलावा हम बात करें, आ, एक एंगल और समझिएगा थोड़ा सा यहाँ पर वो, और आ, वो है पाकिस्तान और श्रीलंका के कल्चरल टाइज, सांस्कृतिक संबंध सर, बहुत अच्छे सांस्कृतिक संबंध हैं पाकिस्तान और श्रीलंका के अपने आप में, बहुत अच्छे कल्चरल टाइज हैं अपने आप में इन दोनों देशों काफ़ी अच्छे। आ, बता दूं मैं आपको यहाँ पर कि बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म जो है सर दोनों को लिंक करता है, कहीं ना कहीं दोनों को जोड़ता है बड़े स्केल पर। दोनों देश बौद्ध धर्म को फॉलो करते हैं, या पाकिस्तान में जो बौद्ध मूर्तियां हैं या बौद्ध स्थल हैं उनका संरक्षण करेगा पाकिस्तान श्रीलंका के सहयोग से। इसके अलावा आप जानते होंगे स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी बहुत शानदार होती है इनके बीच में। स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी पाकिस्तान में आज से कुछ साल पहले श्रीलंका की क्रिकेट टीम पर आतंकवादी हमला हुआ था। उसके बाद पाकिस्तान का क्रिकेट ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया, वहाँ कोई देश क्रिकेट खेलने नहीं जाता था। कई सालों तक पाकिस्तान इंटरनेशनल कम्युनिटी से बाइकआउट रहा, वहाँ के स्टेडियम में कोई मैच खेलने नहीं जाता था। लेकिन अभी हाल ही में से पहला दौरा किसने किया था? श्रीलंका ने किया था। That shows कि श्रीलंका का culture ties P to P संबंध बहुत अच्छे हैं पाकिस्तान से। तो ये एक संबंधों को नज़र रखनी चाहिए आपको दोस्तों, यहाँ पर एक काम की चीज़ें हैं ये। तो ऐसे में आ, पाकिस्तान और श्रीलंका के संबंधों पर आप इन बातों को जोड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये सारी बातें आपके काम आएंगी श्रीलंका भारत संदर्भ में भी, श्रीलंका और UNHRC के कंटेस्ट में भी। इसमें कुछ और पॉइंट जोड़ने हैं मुझे आपको बताने के लिए, यहाँ पर कुछ और पॉइंट। ठीक है सर, बाकी फैक्ट याद रखिएगा, फैक्ट पे अंडरलाइन कर रहा हूँ एक बार फिर से मैं, तो फैक्ट थोड़ा ध्यान रखिए कौन कौन से फैक्ट बताए मैंने आपको यहाँ पर। थर्टी बाई एक याद रखिए फैक्ट ये, ठीक है, ये पूछ सकता है आपसे क्या था रेजोल्यूशन। ठीक है सर, इसके अलावा तो बनाया गया था यहाँ पर, इनएक्टिव छोड़ दीजिए। इसके अलावा सर UNHRC पूछ सकता है अपने आप, पंद्रह साल हो रहे हैं इसको, कब बनाया गया, कौन सा रेजोल्यूशन है इसका, कब बनाया गया इसको, इसने किसको रिप्लेस किया, ये पूछ सकता है। अच्छा हाँ, कितने मेंबर होते हैं UNHRC में सर, कितने मेंबर होते हैं दोस्तों? मेंबर होते हैं इसके अंदर forty seven, forty seven member होते हैं सर। ठीक है, हर कॉन्टिनेंट में बटे हुए हैं, तेरह एशिया से आते हैं, ऐसे कुछ अफ्रीका से आते हैं, ऐसी कुछ बाकी देशों से भी आते हैं सर, अलग कॉन्टिनेंट से अलग मेंबर्स आते हैं। टोटल फोर्टी सेवन है सर। एक मेंबर तीन साल का कार्यकाल होता है एक मेंबर का, और वो दो बार तक लगातार चुना जा सकता है। वोटिंग कहाँ होती है सर चुने जाने की? वो होती है यूएन जनरल असेंबली में। संयुक्त राष्ट्र महासभा वोटिंग करता है सर, और तीन साल के लिए कैंडिडेट को चुनता है। और एक कैंडिडेट दो, एक देश लगातार दो साल तक मेंबर रह सकता है इसका सर, और दो साल के बाद उसको मेंबरशिप तीसरी बार लगातार नहीं मिलेगी, एक गैप लीजिए फिर आप बन सकते हैं मेंबर। तो भारत मेंबर रहा है, लगातार रहता है मेंबर इसका, दो चार साल छोड़ता है फिर आ जाता है मेंबर भारत इसका। राइट now member है सर UNHRC का। ठीक है दोस्तों, सैंतालीस का डिवाइड एक बार देखना चाहें तो कहाँ कहाँ पर डिवाइड वो देख लीजिए आप लोग, डिवाइड किस प्रकार किया गया है। तेरह अफ्रीका के हैं, तेरह एशिया के हैं, आठ लैटिन अमेरिका के, वेस्टर्न यूरोप के, ईस्टर्न यूरोप के, ये कुछ है दोस्तों सैंतालीस मेंबर्स इसके। हो पाएगा याद हमको सब कुछ बातें, उम्मीद कर रहा हूँ याद रखेंगे सारी बातें आप मेरे साथ यहाँ पर। ये एग्जाम में क्वेश्चन का हो सकता है, हमको हो सकता है पंद्रह साल हो गए हैं UNHRC को बने हुए दोस्तों। ठीक है, इसमें कुछ और जोड़ना नहीं है हमको यहाँ पर। ठीक है, बता दिया मैंने आपको, लगातार नहीं चुना सकता वो। सैंतालीस यूएन मेंबर हैं सर, असेंबली चुनाव करती है इनका। That's it दोस्तों, ये था अपना टॉपिक, यहाँ खत्म करता हूँ इस टॉपिक को दोस्तों मैं। तो दोस्तों ये था आपका लेक्चर। आप जुड़ सकते हैं हमारे पास हमारे डिफरेंट कोर्सेज में दोस्तों। यूट्यूब पर आप देख रहे हैं इस वीडियो को, यूट्यूब के बाद हमारे पास स्पेशल ऐप है जहां पर जुड़ सकते हैं ऐप पर हमारे साथ दोस्तों आप। यूट्यूब के बाद हमारे पास ऐप है दोस्तों, ऐप पर दो प्रकार की क्लास हैं, एक है आपकी स्पेशल क्लासेस और एक है आपकी प्लस क्लासेस। जी हाँ दोस्तों, यानी इंडिया लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म पे जुड़ गए हैं दोस्तों आप। डेली लाइव क्लास होती है दोस्तों हमारे स्पेशल ऐप पर हो या फिर आपके लिए प्लस पर हो। Daily live classes, structured courses, unlimited classes और लाइव टेस्ट एंड क्विजेस दोस्तों आप जा सकते हैं, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको स्टडी करा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं दोस्तों। प्लस कोर्सेज हमारे और प्लस कोर्स पे बन चुके हैं दोस्तों बैचेस आपके लिए। जी हाँ, बैचेस बन चुके हैं प्लस कोर्स पे आपके लिए, जहां मिशन सक्सेस, मिशन विक्ट्री या फिर one year batch, two year batch और एनसीईआरटी बैचेस तो जुड़ सकते हैं हमारे। आप सभी बैचेस से सभी बैचेस जुड़ सकते हैं दोस्तों। एक बार आपको प्लस सब्सक्राइब करना है हमारा, और प्लस सब्सक्राइब क्या है सर, इसमें आपको पे पेमेंट करना है दोस्तों। वन ईयर का फी है forty four thousand, two year का फी है sixty four thousand after discount. जी हाँ, और डिस्काउंट प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों आपको, एक मेरा कोड है Ashirwad10, जब भी आप सब्सक्राइब करें हमारा कोर्स Ashirwad10 कोड का यूज करें और जुड़ जाइए मेरे साथ, हमारी टीम के साथ, और तैयारी को अपनी बेहतर कीजिए दोस्तों। एक मार्च के पहले जुड़ेंगे, फायदा रहेगा आपको। एक मार्च 2021 के पहले जुड़ने पर दोस्तों आप प्राप्त कर सकते हैं डिस्काउंट, अन्यथा इसके बाद फीस बढ़ सकती है दोस्तों, फीस बढ़ने वाली एक मार्च के बाद। तो प्लीज़ ज्वाइन करें अभी right now, right here. Forty four thousand for one year G S, sixty four thousand for दो साल के जीएस के लिए दोस्तों। इसके अलावा आइकॉनिक कोर्स है हमारे पास दोस्तों। आइकॉनिक कोर्स में वन ईयर का फीस सेवेंटी फोर थाउजेंड, डिस्काउंट के बाद सिक्सटी सेवन थाउजेंड। जहां आइकॉनिक कोर्स में दोस्तों आपके पर्सनल मेंटोर मिलेगा आपको, आपके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने के लिए, पर्सनल कोच है, लाइव टेस्ट क्विज है दोस्तों, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज, यानी बहुत कुछ आइकॉनिक कोर्स में आप जुड़ सकते हैं दोस्तों। आइकॉनिक कोर्स है हमारे, जुड़ सकते हैं इस चीज़ से। साथ ही साथ दोस्तों, साथ ही साथ Unacademy आपके लाया है upsc और जीएस का सब्सक्रिप्शन कंबाइंड रूप से, जिसका वन ईयर का फीस दोस्तों सेवेंटी थाउजेंड। जी हाँ, वन ईयर सेवेंटी थाउजेंड पे करने के बाद आप एक साल तक जीएस और ऑप्शनल की क्लास हमारे यहाँ कर सकते हैं। एक पूरे साल तक कोई इसमें कोई बाधा नहीं होगी बीच में किसी प्रकार की। पूरे एक साल तक सेवेंटी थाउजेंड पे करने के बाद आप ऑप्शनल जीएस की क्लास कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आप जुड़ सकते हैं कॉम्बैक्ट से। जी हाँ, कॉम्बैक्ट जो लाया है आपके लिए स्कॉलरशिप। जी हाँ दोस्तों, scholarship up to one crore rupees तक की स्कॉलरशिप है दोस्तों। अलग छात्रों को अलग प्रकार स्कॉलरशिप दी जाएगी। उसके लिए क्या करना है दोस्तों, उसके लिए आपको आना है इस कमिंग संडे को, इस संडे को ग्यारह बजे। कहां पर दोस्तों, इस संडे को आना है Unacademy हमारे ऐप के ऊपर, जहां पर आपका होगा टेस्ट, आपका होगा कॉम्बैक्ट, और जहां पर आपको सिक्सटी मिनट के अंदर सिक्सटी क्वेश्चंस सॉल्व करें, टॉपर्स में आए, आपको मिलेगी स्कॉलरशिप दोस्तों। जी हाँ, साठ मिनट साठ क्वेश्चन और आपकी तैयारी को बेहतर करने के लिए आपको मिलेगी स्कॉलरशिप Unacademy की ओर से। जी हाँ, Unacademy लाया आपके लिए स्कॉलरशिप प्रोग्राम दोस्तों, जुड़ सकते हैं हमारे कॉम्बैक्ट प्रोग्राम से, जिससे मिलेगी आपको स्कॉलरशिप। तो ये था दोस्तों आज का लेक्चर। दीजिए आज्ञा, मिलूंगा अगले लेक्चर में, तब तक दोस्तों थैंक यू, शुक्रिया।